Let's talk about human respiratory system. जैसा ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम था जिसमें एक पूरी एलिमेंट्री कैनाल थी जिसके थ्रू फूड पास होता है और साइड में liver, gall bladder, pancreas, salivary glands थे, ठीक उसी तरह यहाँ पर एक रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होगा जिसके थ्रू एयर पास करेगी और साइड में दो लंग्स हैं जो मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन है, जहां तक एक्चुअली हमें हवा को पहुंचाना है। कैसा होता है आइए हम स्टार्ट करते हैं। चलिए देखें, आप तैयार हैं? So let's see. Now suppose करिए हम फिर से वही डायग्राम बनाते हैं, upper teeth, lower teeth and let's say this is the chin. अब आपको पता है ये पैलेट है, hard palate, soft palate, uvula, यहाँ पे टंग होगी, पर मुझे इसे लेबल नहीं करना क्योंकि मैं अभी रेस्पिरेटरी सिस्टम बना रही हूँ, डाइजेस्टिव नहीं। तो ये सपोज नेजल कैविटी है, ये छेद है, nostril. So this is the external nostril, या नॉस्ट्रल को नेयर भी कहते हैं, एक्सटर्नल नेयर। इसके थ्रू एयर अंदर जाएगी। इसके बाद ये आएगी पूरी नेजल कैविटी या नेजल चेम्बर जिसे कहते हैं, हम बात करेंगे, यानी ये पूरा। और इसके बाद ये जो अंदर छेद है इसे कहेंगे इंटरनल नॉस्ट्रिल या इंटरनल नेयर। ठीक है, ये एक पार्ट हो गया। इसके बाद जो भी एयर है वो यहां आएगी। क्या कहते हैं इस एरिया को बताइए? यहां था ओरोफैरिंक्स और ये था लैरिंगो, अ, अ, नेजोफैरिंक्स। हमने ऑलरेडी डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ा है। तो जो एयर है वो नेजोफैरिंक्स में आ गई। नेजोफैरिंक्स के बाद वो जाएगी इस एरिया में, और ये एरिया वो है जहां पर ओरोफैरिंक्स से फूड आ रहा है और नेजोफैरिंक्स से एयर आ रही है। जी हाँ, ये है लैरिंगोफैरिंक्स। और एक्चुअली फैरिंक्स को इसीलिए हम कहते हैं common pathway for air and food, और ये एनसीईआरटी की लाइन भी है। अब इस लैरिंगोफैरिंक्स में टू ओपनिंग्स होती हैं। पीछे पोस्टीरियरली मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ाया था, गलेट है, गलेट मतलब ईसोफेगस की ओपनिंग यानी फूड पाइप की ओपनिंग। तो इधर होगा ईसोफेगस जहां खाना जाता है। लेकिन फ्रंट में अगर आप ऐसे देखेंगे तो फ्रंट में यहां पर मिलेगी ग्लॉटिस, ये रही ग्लॉटिस। और ग्लॉटिस जो होती है स्टूडेंट्स, ये लैरिंग्स की ओपनिंग है जिसे साउंड बॉक्स बोलते हैं, अभी हम समझेंगे ग्लॉटिस। तो ये हो गया sound box, this is the larynx. हम सब पढ़ेंगे अभी, बहुत मजे आएंगे। और लैरिंग्स कंटिन्यू करेगा ट्रेकिया में यानी विंड पाइप में, जैसे ईसोफेगस को फूड पाइप कहते हैं। ये क्या स्ट्रक्चर्स हैं अभी सब बताऊंगी। So this is the trachea.
ट्रेकिया की आगे की कहानी अभी हम थोड़ी देर में पढ़ते हैं। यानी कि एयर जो है वो कैसे जाएगी, वो यहाँ से आई एटमॉस्फेयर से air, external nostril, nasal chamber या cavity, internal nostril, nasopharynx, then laryngopharynx, then glottis, larynx and then trachea. इस ग्लॉटिस के ऊपर एक ढक्कन होता है, अगर आपको याद हो, जिसे मैंने बताया था एपीग्लॉटिस कहते हैं। आज हम इसके बारे में भी पढ़ेंगे, क्योंकि जब हमें खाना निगलना होता है, जब डेग्लूटिशन करना होता है, तो मैंने बताया था कहीं फूड विंड पाइप में ना चला जाए तो ये ग्लॉटिस, इस ये एपीग्लॉटिस इस ग्लॉटिस को ढक देगा, कवर कर देगा, ताकि फूड एयर पैसेज में ना जाए और सीधे ईसोफेगस में ही आए। अब हमें इन्हें वन बाय वन पढ़ना है। देखिए एक्सटर्नल नॉस्ट्रल के बारे में तो कुछ नहीं, तो दो छेद हैं, वन पेयर होगा, इंटरनल नॉस्ट्रल भी। पर इस नेजल कैविटी के बारे में क्या पढ़ना है हमें, आइए समझते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो नेजल कैविटी है इसके थ्री पार्ट्स होते हैं, अंडरस्टैंड कीजिएगा। ये नॉस्ट्रल के यानी इस छेद के ठीक इधर एंटीरियरली छोटा सा ये जो एरिया है जहाँ छोटे छोटे हेयर होते हैं, बाल होते हैं, और साथ में यहाँ से एक चिपचिपा मटेरियल निकलता है, नाक जिसको हम बोलते हैं, दैट इज सिबेशियस ग्लैंड्स होते हैं, सीबम जैसे ऑयली सिबेशियस ग्लैंड। ये जो छोटा सा फ्रंट में एंटीरियर पार्ट है, स्मॉल पार्ट, उसे कहते हैं वेस्टिब्यूल। वेस्टिब्यूल क्या काम है इसका? भाई बाहर से एटमॉस्फेयर से एयर आ रही है, अगर उसमें कोई डस्ट पार्टिकल्स वगैरह है तो इस हेयर में और ये जो सिबेशियस चिपचिपा ऑयली सिक्रीशन है इसमें ट्रैप हो जाए, फंस जाए और बाहर निकल जाए, अंदर लंग्स तक ना पहुंचे, यानी एयर का फिल्टरेशन कर रहा है ये, air filtration is the work. दूसरा पार्ट जो नोज की रूफ पे है, यानी इधर कहीं पर, यहां सेंसरी पार्ट होता है स्टूडेंट्स ये, इससे हमें खुशबू आती है। देखो वेस्टिब्यूल पार्ट तो इधर है, this is the vestibule, front में एंटीरियर में जहां हेयर और सिबेशियस ऑयली ग्लैंड्स हैं, और ये जो पार्ट है इससे हमें खुशबू आने वाली है, स्मेल, स्मेल के लिए ऑल्फैक्शन वर्ड यूज करते हैं, यानी ये है ऑल्फैक्टरी एरिया, ऑल्फैक्टरी। एक्चुअली क्या होता है, मैं नर्वस सिस्टम में पढ़ाऊंगी जब आपको नोज बताऊंगी, यहाँ पर कुछ सेंसरी हेयर सेल हैं और कुछ ग्लैंड्स होते हैं जिन्हें बोमन ग्लैंड कहते हैं, वो म्यूकस प्रोड्यूस करते हैं और वो म्यूकस यहाँ रहता है। तो जब भी कोई भी हवा में घुला हुआ सब्सटेंस, कोई भी, चाहे बदबूदार हो चाहे खुशबूदार हो, वो जब एयर नॉस्ट्रल के थ्रू यहाँ आती है, इस म्यूकस में वो सब्सटेंस डिजॉल्व होता है, वो सेंसरी हेयर सेल उसे सेंस करते हैं, इंफॉर्मेशन ब्रेन तक जाती है और ब्रेन फिर उसका एनालिसिस करता है कि ये गुलाब जामुन की खुशबू है या करेले की, व्हाटएवर।
So that part is called olfactory region, यानी ये सेंसरी पार्ट है, यहाँ से सेंस ऑफ स्मेल डेवलप होता है। इसमें बोमन ग्लैंड्स मिलते हैं, सेंसरी हेयर सेल मिलते हैं। इसी की एपिथेलियम को निडेरियन एपिथेलियम कहते हैं, मैं पढ़ाऊंगी निडेरियन, इसमें ये साइलेंट है, S C H, cnidarian membrane या ऑल फैक्ट्री एपिथेलियम, जिससे हमें खुशबू आती है। लेकिन ये जो मेन कैविटी है ये, ये कैसी होती है, यहाँ बना के बताती हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर ये वो कैविटी है, लेट्स से ये, यहाँ पे तीन हड्डियाँ होती हैं साइड में, देखो इसको हाथ लगाओ, ये, ये तो नेजल सेप्टम है, इसके कारण ये नोज टू चेम्बर में डिवाइडेड है या टू कैविटी में डिवाइडेड है। पर यहाँ पे इधर पे तीन हड्डियों के उभार होते हैं, जैसे वो होता है ना, वो दूध लेके जाते थे ऐसे पेपर फोल्ड करके स्क्रॉल कहते हैं, ऐसे तीन उभार होते हैं लाइक दिस, वन वन टू एंड थ्री। इन्हें कहते हैं टर्बिनेट्स या कॉन्का। तीन है, superior, middle and inferior, turbinates या कॉन्का। और इनके कारण जो बीच बीच में स्पेस बन गई है, तीन है ये, तो इनके बीच में टू स्पेस बनेंगी, यानी सुपीरियर एंड इंफीरियर मियाटस कहते हैं इन्हें, मियाटस। ये हड्डी के बोन के उभार हैं। कौन कौन सी बोन है, क्वेश्चन आता है। मैन जी नहीं, आदमी नहीं, मैक्सिला यानी अपर जॉ वाली, एथमॉइड एंड नेजल बोन, इनके उभार हैं। इस पूरे पोर्शन को, यहाँ ऊपर ऑल्फैक्टरी रीजन होगा रूफ पे, यहाँ वेस्टिब्यूल होगा, यहाँ फिर इंटरनल नॉस्ट्रल नेजोफैरिंक्स आ जाएगा। इस रीजन को रेस्पिरेटरी पार्ट कहते हैं। रेस्पिरेटरी पार्ट क्यों कहते हैं? यहाँ से जब एयर गुजरेगी तो क्योंकि ये टर्बिनेट है, वैसे तो हवा जो है वो सीधी चली जाती, पर क्योंकि यहाँ ऐसे उभार हैं तो हवा इनमें ऐसे घूमती हुई जाती है, और जब वो घूमती हुई जाती है तो बॉडी को टाइम मिल जाता है कि वो उस हवा को बॉडी के टेम्परेचर पर ले आए। हो सकता है बाहर से जो हवा आ रही है, बाहर 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो, 45 डिग्री, बहुत गर्म, हम नहीं चाहते ऐसी गर्म गर्म हवा हमारे ब्लड तक पहुंचे, हम चाहते हैं वो 37 डिग्री यानी हमारे बॉडी टेम्परेचर पर सेट हो जाए। या बाहर बहुत ठंडा है, 10 डिग्री, 12 डिग्री, 0 डिग्री, 5 डिग्री, हम नहीं चाहते ऐसी एयर अंदर आए। तो जब वो इस पार्ट से गुजरेगी तो ये एसी की तरह काम करेगा। हमारे घर में एसी क्या करता है, बाहर कितनी ही गर्मी हो कितनी ही ठंडी हो, आपने अगर 28 डिग्री सेल्सियस पे उसे सेट कर दिया तो आपके रूम का टेम्परेचर 28 डिग्री रहेगा। यानी ये पार्ट वर्क कर रहा है like air conditioner of the nose और बॉडी, एयर कंडीशनर एसी की तरह। क्वेश्चन आता है कैसे करता है? एक्चुअली क्या होता है, जब इसमें से हवा ऐसे घूमती हुई जाती है, अगर वो बहुत ठंडी हवा है तो इस पार्ट में ना बहुत अच्छी ब्लड सप्लाई होती है, तो ब्लड में से जो हीट निकलती है उस हीट के कारण वो गर्म हो जाएगी और बॉडी टेम्परेचर पर आ जाएगी। पर अगर मान लीजिए वो बहुत गर्म हवा है तो यहाँ जो म्यूकस प्रोड्यूस होता है इसके कारण से वो थोड़ी कूल डाउन हो जाती है, तो ये बॉडी अपने आप सेट करती है। यानी ये जो पार्ट है इसमें ब्लड सप्लाई बहुत अच्छी होनी चाहिए। जी हाँ, ये हाईली वस्कुलर होता है, और इस एरिया के अगर एपिथेलियम देखेंगे वो बिल्कुल ट्रेकिया की एपिथेलियम की तरह है, नेजोफैरिंक्स की एपिथेलियम की तरह है, यानी pseudo stratified columnar ciliated glandular epithelium. नाम ही है ग्लैंडुलर, ग्लैंड है ताकि म्यूकस प्रोड्यूस हो, ताकि हवा को ठंडा किया जा सके। कॉलम जैसे सेल है, सीलिएटेड है। सीलिया क्यों है? ताकि अगर कोई अनवांटेड डस्ट पार्टिकल वगैरह आ रहा है जो यहाँ पे ट्रैप नहीं भी हो पाया वेस्टिब्यूल में, तो भी वो सीलिया के कारण वापस बॉडी के बाहर फेंक दिया जाए, out of the nose. So this is all about the nasal cavity. Nasopharynx मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ जब मैंने आपको डाइजेस्टिव सिस्टम में थ्री टाइप ऑफ फैरिंग्स बताए थे। यानी अब एयर आएगी सीधे लैरिंग्स में, यानी साउंड बॉक्स, वॉइस बॉक्स, जिसे हमें अंडरस्टैंड करना है, जिसके अपर छेद को ही हमने ग्लॉटिस कहा है, जिसके ऊपर एक ढक्कन है, एक लिड है, एपिग्लॉटिस, जो हमें समझना है। But first you note this down. All right students, आइए पहले हम इतना पार्ट देखते हैं and then we'll continue. So human respiratory system में एक्सटर्नल नॉस्ट्रल, फिर नेजल चेम्बर, फिर इंटरनल नॉस्ट्रल, फिर नेजोफैरिंक्स, फिर लैरिंगोफैरिंक्स, फिर ग्लॉटिस, फिर लैरिंग्स, फिर ट्रेकिया। यहां तक की स्टोरी पहले देखते हैं, फिर हम पढ़ेंगे ब्रोंकियल ट्री और रेस्पिरेटरी ट्री के बारे में। So this is what I have explained you. Her word हर बात मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूं, तो मैं इस स्लाइड को स्किप करती हूं। अब हमें पढ़ना है लैरिंग्स या साउंड बॉक्स के बारे में। स्टूडेंट्स, ये वो बॉक्स है जहां से साउंड आती है, यानी ध्वनि, स्पीच नहीं, शब्द नहीं। ये साउंड जब हमारे माउथ कैविटी में आती है और जब ये साउंड टंग, टीथ, चीक्स, इन सब के मूवमेंट होता है, लिप्स, तो इससे अल्फाबेट्स बनते हैं, यानी शब्द निकलते हैं, जैसे प, ट, ग, म, ये सब। तो स्पीच किसके कारण होती है? Tongue, teeth, cheek, lips, palate, इन सब पे। बट एक्चुअली पहले तो साउंड आएगी ना, वो साउंड प्रोडक्शन जो है, वॉइस बॉक्स, साउंड बॉक्स, वो है लैरिंग्स। अब लैरिंग्स जो है ये एक डब्बा है, एक बॉक्स है जो मसल्स और कार्टिलेज का बना है। आपके कोर्स में लैरिंग्स की मसल्स नहीं है, हालांकि कुछ बुक्स में पढ़ा देते हैं, बट वो एमबीबीएस फर्स्ट प्रॉफ में आप लोग पढ़ेंगे। हमें इसकी कार्टिलेजेस समझनी है। इस बॉक्स में, इस डब्बे में नाइन कार्टिलेजेस हैं अगर हम नंबर की बात करें, लेकिन ये नाइन कार्टिलेजेस सिक्स टाइप की हैं। ऐसा क्यों? कुछ कार्टिलेजेस हैं जो टू टू हैं, एक्चुअली थ्री कार्टिलेजेस हैं जो टू हैं, यानी टू थ्री ज़ा सिक्स, पर टाइप कितना हुआ थ्री, और थ्री कार्टिलेजेस हैं जो वन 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 है, तो नंबर कितना हो गया टू, ये टू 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 यानी टू थ्री ज़ा सिक्स और ये थ्री यानी नाइन हो गई, पर टाइप कितना हुआ, ये थ्री टाइप की, ये थ्री टाइप की, यानी सिक्स टाइप की। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, कैसे बना ये बॉक्स समझिएगा।
एक सबसे बड़ी कार्टिलेज है जिसे थायराइड कार्टिलेज कहते हैं। थायराइड ग्लैंड नहीं, वो एंडोक्राइन ग्लैंड अलग है जहां से T three T four hormone निकलते हैं। मैं थायराइड कार्टिलेज कह रही हूँ जो लैरिंग्स में है। एक बड़ी सी कार्टिलेज है, इस तरह से फ्रंट में पूरा है और पीछे आके इनकम्प्लीट है, ऐसा सी शेप समझ लो आप, ऐसे आकर और ऐसे, इसे कहते हैं थायराइड कार्टिलेज। थायराइड एक सिंगल होती है, सिंगल, वन इन नंबर। और मैं आपको एनिमल टिश्यू में कार्टिलेजेस के टाइप्स पढ़ाऊंगी। ये हाइलाइन टाइप की कार्टिलेज है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। सबसे बड़ी है, लार्जेस्ट है और सी शेप की कार्टिलेज है, यानी पीछे पोस्टीरियरली इनकम्प्लीट है। यही वो कार्टिलेज है जिसमें फ्रंट में यानी वेंट्रल में एक उभार होता है मेल्स के अंदर। ये टेस्टोस्टेरोन के कारण है, इसीलिए सिर्फ मेल्स में होता है। और आदम और ईव यानी एडम और ईव में से मेल कौन था? एडम, तो इसे एडम्स एप्पल कह देते हैं। इसी में एक वेंट्रल यानी फ्रंट में एंटीरियरली उभार है यानी प्रोमिनेंस है जिसे एडम्स एप्पल कहते हैं, और ये टेस्टोस्टेरोन के कारण है, सिर्फ मेल्स में दिखेगा। ये सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब इस कार्टिलेज के ठीक नीचे एक पूरी रिंग शेप की कार्टिलेज है, फुल सर्कल, वो भी सिंगल है, उसे क्रिकॉइड कार्टिलेज कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिकॉइड। ये भी सिंगल है, ये रिंग शेप की है यानी सिग्नेट शेप की है, ये भी हाईलाइन टाइप की है, और ये इसके नीचे है, थायराइड के ठीक नीचे है। ना इसके अलावा जब हम पीछे देखें, फ्रंट से आप देखोगे तो आपको थायराइड कार्टिलेज दिखेगी और क्रिकॉइड दिखेगा, लेकिन जब आप पीछे से देखोगे तो थायराइड इनकम्प्लीट दिखेगी और क्रिकॉइड पूरी रिंग जैसी नीचे दिखी रही है। लेकिन बैक साइड में ऊपर दो पिरामिड शेप की छोटी छोटी सी कार्टिलेजेस हैं जो टू इन नंबर हैं, हालांकि हाईलाइन टाइप की है पर पिरामिड शेप की हैं, उन्हें एरिटीनॉइड कार्टिलेज कहते हैं। अगर आप फ्रंट से डायग्राम बनाओगे तो फ्रंट में आपको नहीं दिखेंगी, फ्रंट में आपको ये थायराइड दिखेगी और सर्कल करती हुई क्रिकॉइड दिखेगी, एरिटेनॉइड नहीं दिखेगी, पीछे से दिखेगी। इसी तरह एरिटेनॉइड के ठीक नीचे फिर दो हैं और उसके ठीक नीचे फिर दो हैं, पर वो इलास्टिक टाइप की कार्टिलेज है, हाईलाइन नहीं, इलास्टिक। उनके नाम है students corniculate cartilage, corniculate and cuneiform, और ये दोनों भी टू टू इन नंबर हैं। कार्निकुलेट वाले को सेंटोरिनी भी कहते हैं। मैंने कैसे याद किया था, मैं बड़ा कंफ्यूज होती थी इन दोनों में से सेंटोरिनी कौन सी, तो सेंट्रो एक कार थी, कार, सो कार, सेंटोरिनी वाले को कार्निकुलेट ही इसका दूसरा नाम है। यानी ये तीनों पोस्टीरियरली हैं, है ना, पीछे दो दो दो। अब एक कार्टिलेज कैसी है समझना। देखो इमेजिन करो ये थायराइड, ये पूरी क्रिकॉइड, पीछे दो एरिटेनॉइड, दो कार्निकुलेट, दो क्यूनिफॉर्म, एक है जो पीछे से आ रही है एक ढक्कन जैसी ऊपर, वो जो थायराइड कार्टिलेज है उसमें जो ऊपर छेद है वही ग्लॉटिस है, ओपनिंग ऑफ लैरिंग्स, और उस पर ये ऐसी लीफ पत्ती के शेप की है। जब इसे बंद करना है तो ये ऐसी हो जाएगी, जब खोलना है तो ऐसी हो जाएगी, लाइक दिस, लीफ शेप की। फ्रंट से देखोगे तो थायराइड दिख रही है, क्रिकॉइड दिख रही है, और इसका झांकता हुआ ऊपर वाला पार्ट दिखेगा इधर पे इस तरह से लीफ के शेप का, इसे कहते हैं एपीग्लॉटिस। ये है वो एपीग्लॉटिस। ऑफ कोर्स ये भी इलास्टिक है और ये सिंगल इन नंबर है, सिंगल एपीग्लॉटिस लीफ शेप की। यही डेग्लूटिशन के टाइम पर ग्लॉटिस के छेद को बंद करती है ताकि खाना विंड पाइप में ना जाए। तो टाइप कितने हैं? 1 2 3 4 5 6, पर नंबर कितने हैं? 1 2 4 6 8 एंड 9, जिसमें से फर्स्ट 3 हाईलाइन टाइप की हैं और नेक्स्ट 3 इलास्टिक टाइप के हैं। ये सारे क्वेश्चंस आते हैं। एडम एप्पल क्या है, किस में होता है, क्यों होता है, ये सब क्वेश्चंस हैं। So this is about the various laryngeal cartilages. यहाँ सब लिखा है, एक एक वर्ड पे क्वेश्चन आता है, मैंने सब समझा दिया है। अब ये वेंट्रल है, वेंट्रल, और ये टेस्टोस्टेरोन है। नाउ इन्हें याद रखने के लिए एक ट्रिक है, और ट्रिक है स्टूडेंट्स की कैल्शियम और सप्लीमेंट्स कंटिन्यूअसली लेने चाहिए इम्यूनिटी एंड्योरेंस के लिए। So take calcium and supplements continuously for endurance, यानी thyroid, cricoid, arytenoid, Santorini, cuneiform and epiglottis. आप यहीं इनका नंबर लिख सकते हो, इनका टाइप लिख सकते हो, इनकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लिख सकते हैं। अब साउंड कैसे आती है समझना। एक्चुअली जब आप पीछे से देखोगे, पीछे से तो थायराइड आ रही है, यहाँ दो एरिटेनॉइड है, कार्निकुलेट है, क्यूनिफॉर्म है। तो ये जो थायराइड और एरिटेनॉइड है, यहाँ पे ना दो पतले पतले म्यूकस मेम्ब्रेन के फोल्ड्स होते हैं, पतले पतले, दो पेयर, दो जोड़ी, यानी टोटल फोर, टोटल फोर, दो आगे की तरफ, दो पीछे की तरफ, यानी टू एंटीरियरली, टू पोस्टीरियरली। इन्हें वोकल कॉर्ड कहते हैं। कॉर्ड क्योंकि ऐसे रस्सी जैसे हैं। क्या होता है समझना, जैसे फॉर एग्जाम्पल ना, यहाँ बना के बताती हूँ। जैसे मान लीजिए पीछे से देख रहे हो, पीछे से, तो ये सपोज इस तरह से ये थायराइड का हाफ पार्ट है, यहाँ इस तरह से ये एरिटेनॉइड है, तो यहाँ पर ऐसे दो फोल्ड्स होते हैं, एक और दो आगे की तरफ है, इन्हें वोकल कॉर्ड्स कहते हैं। ये बिल्कुल पतले पतले म्यूकस मेम्ब्रेन के फोल्ड हैं। इनमें से जो आगे वाले हैं उनका कोई रोल नहीं है साउंड प्रोडक्शन में, वो केवल पीछे वालों की हेल्प करते हैं, उन्हें मॉइस्चर देते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं, जो एंटीरियर वाले हैं, एंटीरियर वाले, इसीलिए उन्हें फॉल्स वोकल कॉर्ड कहते हैं, क्योंकि वो साउंड प्रोडक्शन में रोल प्ले नहीं कर रहे हैं। लेकिन जो पीछे वाले हैं उनके साथ क्या होता है समझना। बांसुरी में से साउंड कैसे आता है?
या पेड़ों की पत्तियां जब फड़फड़ाती हैं तो साउंड कैसे आता है। एक्चुअली बांसुरी भी बिल्कुल इन्हीं वोकल कॉर्ड्स की तरह है, और जब उसमें से हवा फेंकते हैं तो वो हवा इन पे टकराती है, इसकी पतली सी दीवारों पे, और साउंड प्रोड्यूस होता है। पत्ते भी पेड़ के पतले हैं, इसीलिए गड़गड़ाहट होती है जब हवा उसमें से निकलती है। इसी तरह से जब हम इनहेल करते हैं, हवा अंदर लेते हैं, तो लैरिंग्स की मसल रिलैक्स करती हैं, तो पूरा लैरिंग्स बॉक्स रिलैक्स करता है, तो ये दोनों वोकल कॉर्ड के बीच में जगह बढ़ जाती है और हवा अंदर चली जाती है। लेकिन जब हम एक्सपायर करते हैं, एक्सहेलेशन करते हैं, सांस बाहर छोड़ते हैं, तो पूरा लैरिंग्स की मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो ये इन पे भी टेंशन क्रिएट होता है, ये पास पास आते हैं और इनके बीच में गैप कम हो जाता है, और उस कम गैप में से जब हवा बाहर निकलने की कोशिश करती है तो ये फड़फड़ाते हैं, इनमें वाइब्रेशंस होते हैं और वही वाइब्रेशन साउंड में कन्वर्ट होते हैं। इसीलिए पोस्टीरियर वालों को कहते हैं ट्रू वोकल कॉर्ड। यहीं पे साउंड प्रोडक्शन होता है। कब? जब हम सांस छोड़ते हैं, ये क्वेश्चन आता है, यानी एक्सहेलेशन के टाइम। और जितना ज़्यादा इन दो वोकल कॉर्ड के बीच में टेंशन क्रिएट होगा, उतना ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस होगा, उतनी हाई पिच यानी तीखी आवाज़ होगी जैसे कि फीमेल्स में होती है। सो पोस्टीरियर वाले ट्रू वोकल कॉर्ड्स हैं, ये क्वेश्चन आता है, इन्हीं में साउंड प्रोडक्शन होता है, एंटीरियर वाले सिर्फ उन्हें प्रोटेक्शन और मॉइस्चर दे रहे हैं। So this is about the sound box. अब हम कुछ बातें करते हैं ट्रेकिया के बारे में। ट्रेकिया जो है, मैं यहाँ समझाती हूँ आपको, विंड पाइप है। जैसे ये ग्लॉटिस है मान लीजिए, और यहाँ पर ये लैरिंग्स है। मेल का लैरिंग्स होगा, इसीलिए मैंने फ्रंट साइड में ऐसे देख रहे हैं ना, तो फ्रंट साइड में यहाँ पे मेल्स में जो उभार दिखता है वो भी बना दिया, यानी एडम्स एप्पल। अब ये ट्रेकिया है, let's say this is the trachea. Trachea जो है ये पूरी नेक में मिलेगा और फिर ये चेस्ट रीजन में आता है, और T five total twelve thoracic vertebrae है, यहाँ से लेके यहाँ तक पीछे की तरफ, तो फिफ्थ वाली थोरेसिक वर्टिब्री के लेवल पे जाके टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। सो लेट्स से वो ऐसे डिवाइड हो गया, हम अभी सब समझेंगे। ये जो ट्रेकिया है, विंड पाइप, ये इसे विंड पाइप कहते हैं, ये 10 सेंटीमीटर लंबा है और 2.5 सेंटीमीटर करीब चौड़ा है अप्रॉक्सीमेटली। विंड पाइप है, एयर इसके थ्रू पास करेगी। इसमें भी वही pseudo stratified ciliated columnar glandular epithelium मिलती है। अब ये जो ट्रेकिया है स्टूडेंट्स, इसमें हर जगह मैंने ऐसी रिंग्स बनाई थी, ये क्या है समझना, इस तरह की रिंग्स है पूरे ट्रेकिया में। ये कार्टिलेज की बनी है स्टूडेंट्स, हाईलाइन कार्टिलेज की, वो भी क्वेश्चन आता है, कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं, बहुत क्वेश्चन आता है। 16 टू 20 इन नंबर, यानी एक ट्रेकिया में 16 से 20 और हाईलाइन टाइप की है।
अब ट्रेकिया एक पाइप है, ये रिंग उसको सपोर्ट दे रही है। अगर ये रिंग पूरी होती सर्कल जैसी तो जब ट्रेकिया एक्सपैंड करता तो ये तो प्रेशर पड़ जाता, तो ये इनकम्प्लीट है, यानी फ्रंट में तो पूरी है वही सी शेप की, और बैक साइड में ये इनकम्प्लीट है, यानी ये सी शेप्ड है, ये भी क्वेश्चन आता है। और कहाँ इनकम्प्लीट है, पीछे की तरफ, यानी डॉर्सली इनकम्प्लीट है, ये भी क्वेश्चन पूछते हैं। अब ये क्यों है? ये इसीलिए है स्टूडेंट्स ताकि जब ट्रेकिया एक्सपैंड करेगा, जब हम इनहेल करेंगे तब तो क्योंकि ये सी शेप्ड है तो इसको स्पेस मिलेगा और ये एक्सपैंड कर जाएगा, पर जब हम एक्सहेल करेंगे तो कहीं जब लो एयर प्रेशर है तो ऐसा ना हो कि ट्रेकिया कोलैप्स कर जाए, तो ये कार्टिलेज की जो हाईलाइन कार्टिलेज की रिंग्स हैं, जो इनकम्प्लीट डॉर्सली हैं, सी शेप्ड हैं, ये इसे प्रोटेक्ट करके रखती हैं और ट्रेकिया को कोलैप्स नहीं होने देती। बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। ट्रेकिया के बाद ब्रोंकियल ट्री शुरू होगा, यानी ट्रेकिया डिवाइड करेगा टू ब्रोंकाई में। ब्रोंकाई, ये पहले ब्रोंकाई हैं, इन्हें प्राइमरी ब्रोंकाई कहेंगे। प्राइमरी ब्रोंकाई टू होंगे, एक राइट में और एक लेफ्ट में। और ये जो ब्रोंकाई हैं स्टूडेंट्स, ये लंग्स में एंटर कर जाएंगे। जी हाँ, ये एंटर करते हैं, क्वेश्चन आता है, ब्रोंकाई वो स्ट्रक्चर है जो लंग्स में एंटर करता है। इसी तरह से यहाँ पे ये लेफ्ट लंग होगी like this. So which structure enters into lungs, it is the primary bronchi, one right side में, वन लेफ्ट साइड में। अब ना ये डिवाइड होते जाएंगे, मैं थोड़ी देर में पढ़ाऊंगी कि लेफ्ट लंग छोटी है, राइट लंग बड़ी है, और इसे रटना मुश्किल नहीं है। भैया आप बीच में से डिवाइड करो चेस्ट कैविटी को जहाँ पे लंग्स हैं, तो लेफ्ट साइड में हार्ट भी आना है तो लंग्स थोड़ी छोटी हो गई है, बस ऐसे याद रख लो। ये सपोज हार्ट है, यहाँ पे हार्ट के लिए कार्डिया वर्ड यूज करते हैं, तो ये कार्डियक नॉच हो जाएगी, गड्ढा। लेफ्ट लंग में है ये कार्डियक नॉच जिसमें हार्ट प्लेस्ड है, नॉच। अब क्योंकि ये छोटी है इसमें टू डिविजन्स होते हैं ऐसे, वन टू, और क्योंकि ये बड़ी है इसमें थ्री डिविजन्स होते हैं ऐसे, इन्हें लोब्स कहते हैं। तो राइट लंग में थ्री लोब्स हैं और लेफ्ट लंग में टू लोब्स हैं, रटना कोई मुश्किल नहीं है। राइट लेफ्ट राइट लंग जो है उसमें क्योंकि थ्री चेम्बर कंपार्टमेंट्स बनाने, लोब्स बनाने हैं तो टू फिशर्स हैं, और यहाँ पे टू लोब्स बनाने हैं तो वन ऑब्लिक फिशर है, यहाँ ऑब्लिक फिशर, यहाँ ऑब्लिक एंड हॉरिजॉन्टल फिशर है। तो ये जो प्राइमरी ब्रोंकाई हैं इन्हें अब एक एक सेल तक एयर पहुंचानी है, एक एक एल्वियोलाई तक, क्योंकि वहीं ब्लड सप्लाई आएगी, वहीं Exchanges of Gases होगा। तो इधर वाला जो है वो टू पार्ट्स में डिवाइड करेगा लाइक this, और इधर वाला थ्री में डिवाइड करेगा ताकि सारे लोब तक पहुंच सके like this. Primary bronchi divide कर रहा है तो इसे कहेंगे सेकेंडरी ब्रोंकाई। कितने होंगे बताइए, रटने की जरूरत नहीं है। राइट साइड में थ्री लोब्स हैं तो ये भी थ्री होंगे, और लेफ्ट साइड में टू हैं तो ये भी टू होंगे। तो प्राइमरी ब्रोंकाई किस में डिवाइड हुआ है, सेकेंडरी ब्रोंकाई में। अब ये सेकेंडरी ब्रोंकाई फिर पतले पतले ट्यूब्स में डिवाइड होंगे फिर से दोबारा, तो इस तरफ टेन और इस तरफ एट, इन्हें कहेंगे टर्शरी ब्रोंकाई। तो सेकेंडरी ब्रोंकाई डिवाइड करके बनाएगा टर्शरी ब्रोंकाई। कितने होंगे, फिर से राइट साइड में ज़्यादा है टेन और लेफ्ट साइड में एट।
अब ये फिर डिवाइड करेंगे और पतले पतले होंगे। जब ये फिर डिवाइड करेंगे तो अब जो स्ट्रक्चर बनेगा उसे ब्रोंकाई नहीं कहेंगे, उसे ब्रोंक्योल कहेंगे। जैसे जब भी हम इयोल वर्ड लगा देते हैं या लेट वर्ड लगा देते हैं, जैसे जीव की जगह लीफ की जगह लीफलेट, तो छोटी हो जाती है। तो ब्रोंकाई का छोटा पार्ट पतला है तो ब्रोंक्योल कहेंगे। पहला ब्रोंक्योल जो बनेगा उसे इनिशियल ब्रोंक्योल कह देंगे, फर्स्ट है सो इनिशियल ब्रोंक्योल। ये बहुत सारे होंगे राइट साइड में, बहुत सारे बनेंगे लेफ्ट साइड में, पतले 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 ट्यूब जैसे डिवाइड करते जाएंगे। अब ये कई बार और डिवाइड करते जाएंगे, दो बार, चार बार, दस बार, सौ बार डिवाइड करते जाएंगे, करते जाएंगे। अल्टीमेटली जो पतले पतले ट्यूब्स बनेंगे उन्हें कहते हैं फाइनल हैं तो टर्मिनल ब्रोंक्योल। टर्मिनल ब्रोंक्योल, इसी मैंने डॉट डॉट्स लगा दिए हैं बहुत बार डिवाइड करने के बाद। ये भी इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ बहुत सारे होंगे। स्टूडेंट्स अभी तक नोज से लेके, मैं फिर बोलती हूँ, एक्सटर्नल नॉस्ट्रल से लेकर और टर्मिनल ब्रोंक्योल तक कोई एक्सचेंज ऑफ गैस नहीं हुआ, यानी ब्लड के साथ O2 CO2 का कोई एक्सचेंज नहीं हुआ। इस पूरे पार्ट को कहते हैं कंडक्टिंग जोन। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कंडक्टिंग जोन। कंडक्टिंग जोन क्या है? एक्सटर्नल नॉस्ट्रल से लेकर टर्मिनल ब्रोंक्योल तक का पूरा respiratory system. External nostril, nasal chamber, internal nostril, nasopharynx, laryngopharynx, larynx, trachea, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi, initial bronchiole, terminal bronchiole, this is all conducting part. यहाँ पे एयर का फिल्टरेशन हो रहा है, यहाँ पर एयर की कंडीशनिंग हो रही है। ट्रेकिया में भी आप देख रहे हैं सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलिएटेड एपिथेलियम है। सीलिएटेड मतलब कोई डस्ट पार्टिकल वगैरह है तो उसे बाहर बॉडी के नोज के बाहर फेंक दिया जाएगा। इनमें भी कॉलमनार सेल्स होते हैं, धीरे धीरे वो सेल्स अब फ्लैट होंगे तो कॉलम से क्यूब जैसे बनेंगे, लेकिन एक्सचेंज ऑफ गैस नहीं हुआ है। और इनिशियल ब्रोंक्यूल तक, यानी trachea, primary bronchi, secondary, tertiary bronchi, initial bronchiole, यहां तक ये सी शेप्ड रिंग्स भी मिलती हैं। तो ये जो कार्टिलेजिनस रिंग्स हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, कार्टिलेजिनस रिंग्स ये कहां से कहां तक मिलती हैं? ये ट्रेकिया से लेकर इनिशियल ब्रोंक्यूल तक मिलती हैं, टू इनिशियल ब्रोंक्यूल। काम वही है, लो एयर प्रेशर के टाइम पर उस स्ट्रक्चर को कोलैप्स होने से बचाना। अब क्या होगा, ये टर्मिनल ब्रोंक्यूल फिर से डिवाइड करेंगे, फिर से डिवाइड करेंगे। ये जो पार्ट है ना, ये सारा, इसे ब्रोंकियल ट्री कहते हैं, bronchial tree, bronchi and bronchiole. अब जब ये डिवाइड करेगा, अब यहां से एक्सचेंज होगा तो इसे रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल कहेंगे, क्योंकि यहां से अब एक्चुअली एक्सचेंज ऑफ गैसेस होगा, रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल। ये फिर डिवाइड करेगा, पतले पतले सब डिवाइड होते जा रहे हैं। ये डिवाइड करेगा एल्वियोलर डक्ट में, फिर ये डिवाइड करेगा एल्व्यू एल्वियोलर डक्ट के बाद एट्रिया में, एट्रिया, फिर एट्रिया डिवाइड करेगा एल्वियोलर सैक में। ये सब फ्लो चार्ट आता है। सैक मतलब एंड तक आते आते ऐसे स्ट्रक्चर्स दिखेंगे आपको, थैले जैसे। और ये सैक क्या है एक्चुअली, ये ऐसे बने हुए हैं, एक एक को ये ऐसा है, ये ऐसा, लाइक दिस। इस एक एक को एल्वियोलस कहते हैं, एल्वियोलस प्लूरल हो जाएगा एल्वियोलाई। तो ये जो पार्ट है रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल से लेकर एल्वियोलस तक, इसे एक्सचेंज जोन कहते हैं। यहाँ पर गैशियस एक्सचेंज एक्चुअली होगा, exchange zone maximum of course alveoli से ही होता है। So this is from respiratory bronchiole to alveolus. ये सारे डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं। एक लंग के अंदर 300 मिलियन, 300 मिलियन एल्वियोलाई हैं, यानी टोटल टू लंग्स में मिलाकर 600 मिलियन एल्वियोलाई हैं, जिन्हें अगर हम खोल दें तो पूरा एक टेनिस कोर्ट, लॉन टेनिस का कोर्ट बन जाएगा, यानी 80 मीटर स्क्वायर एरिया होगा। यहीं पे ब्लड सप्लाई आएगी और O2 ब्लड में चली जाएगी और ब्लड जो CO2 लेकर आ रहा है वो इसके थ्रू फाइनली बाहर चली जाएगी। This is how it works. इसे पूरे को हम रेस्पिरेटरी ट्री कहते हैं। तो ट्रेकिया, ट्रेकिया के बाद ब्रोंकियल ट्री और ब्रोंकियल ट्री के बाद रेस्पिरेटरी ट्री। अब आइए हम इतना पहले देखते हैं। सो, अब आप यहाँ पे अप्रिशिएट कर पाएंगे, ये देखिएगा, ट्रेकिया देन ब्रोंकियल ट्री जिसमें primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi, initial bronchiole और टर्मिनल ब्रोंकियोल आएगा, और फिर रेस्पिरेटरी ट्री जिसमें respiratory bronchiole, alveolar duct, atria, alveolar sac and alveoli आएगा। अब आइए हम ट्रेकिया के बारे में सब पढ़ लिया, एक बार क्विकली देख लेते हैं। सो विंड पाइप है 10 बाई 2.5 सेंटीमीटर है, ध्यान रखना दोनों ही। मिड थोरैक्स यानी टी फाइव के लेवल पर जाकर ये डिवाइड करता है इनटू टू प्राइमरी ब्रोंकाई। इसमें 16 से 20 सी शेप जो पोस्टीरियरली इनकम्प्लीट है, हाईलाइन कार्टिलेज की रिंग्स हैं जो बचाती है कोलैप्स होने से ड्यूरिंग एयर प्रेशर, और pseudo stratified ciliated columnar glandular epithelium है। नाउ कंडक्टिंग जोन में external nostril, then vestibule, nasal chamber, internal nostril, nasopharynx, laryngopharynx, glottis के थ्रू लैरिंग्स, फिर trachea, primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi, initial bronchiole and terminal bronchiole. यहां तक है कंडक्टिंग जोन। और रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल से एल्वियोलाई तक है एक्सचेंज जोन। और सी शेप्ड कार्टिलेजिनस रिंग जो है वो ट्रेकिया से इनिशियल ब्रोंकियोल तक है। और प्राइमरी ब्रोंकियोल वो स्ट्रक्चर है, प्राइमरी ब्रोंकाई नॉट ब्रोंकियोल, जो लंग्स में एंटर करता है। This is the bronchial tree and this is the respiratory tree or the exchange zone. I hope it is all clear now.